Hello friends, my student human anatomy and physiology second BP two zero one T के इस वीडियो में हम लोग यूनिट फाइव में रिप्रोडक्टिव सिस्टम में Male Reproductive System में Spermatogenesis के बारे में बात करेंगे। इस वीडियो में हम लोग स्पर्म सेल के फॉर्मेशन, Spermatogenesis की प्रोसेस को आसान तरीके से with the help of the diagram समझने की कोशिश करेंगे और स्पर्म की एनाटॉमी के बारे में बात करेंगे। मेरा नाम है डॉक्टर महंताब सिंह। तो चलिए शुरू करते हैं।
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए Dr. PKS and Dr. MPS Classes को और करें अपने बी फार्म डी फार्म का सपना साकार। Download the app now.
तो अगर हम लोग यहाँ पे Spermatogenesis के बारे में बात करते हैं तो स्पर्मेटो का मतलब होता है स्पर्म सेल और जेनेसिस का मतलब होता है फॉर्मेशन। तो जो हमारे स्पर्म सेल है या स्पर्म है उसके फॉर्मेशन की प्रोसेस को हम लोग Spermatogenesis के नाम से इंडिकेट करते हैं। तो जो हमारा Male Reproductive System है उसमें जब हम लोग टेस्टिस की एनाटॉमी के बारे में बात कर रहे थे तो वहाँ पे हम लोगों ने देखा था कि टेस्टिस के अंदर जो हमारी सेमी नेफ्रस ट्यूब्यूल्स होती हैं उनके अंदर जो स्पर्मेटोजेनिक, जो हमारा स्पर्मेटोजेनिक सेल्स होती हैं उनमें हमें, उनके द्वारा हमें स्पर्म का फॉर्मेशन होते हुए देखने को प्राप्त होता है। तो आज हम लोग यहाँ पे स्पर्म के फॉर्मेशन की प्रोसेस को आसान तरीके से समझने की कोशिश करेंगे। तो अगर हम लोग सिंपली यहाँ पे जो ह्यूमंस हैं उनमें देखें तो जो Spermatogenesis की प्रोसेस है ह्यूमंस के अंदर 65 से 75 डेज में हमें होते हुए देखने को प्राप्त होती है। और अगर हम लोग यहाँ बात करते हैं कि Spermatogenesis की प्रोसेस किस सेल से स्टार्ट होती है तो यहाँ पे हमारी जो सेल्स हैं जिनको हम लोग कहते हैं स्पर्मेटोगोनिया सेल्स बोलते हैं, उनसे हमें Spermatogenesis की प्रोसेस स्टार्ट होते हुए देखने को मिलती है। और ये जो सेल्स होती हैं ये बेसिकली हमारी डिप्लॉइड सेल्स होती हैं। इसके अंदर हमें यहाँ पे diploid number of chromosomes to N number of chromosome देखने को प्राप्त होते हैं। ये हमारी जो बॉडी की और सेल हैं लगभग उनकी तरह ही होती हैं, मतलब इसमें हमें 46 क्रोमोसोम्स देखने को मिलते हैं या इसको हम लोग डिप्लॉइड नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स के नाम से भी इंडिकेट करते हैं। अब अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं तो ये जो हमारी स्पर्मेटोगोनिया सेल्स होती हैं ये एक प्रकार की हमारी स्टेम सेल्स होती हैं। तो स्टेम सेल्स क्या होती हैं, ये ऐसी सेल्स हैं जो हमें जो न्यू सेल्स हैं उनका फॉर्मेशन करते हुए देखने को मिलती हैं। उन सेल्स को हम लोग स्टेम सेल्स के नाम से इंडिकेट करते हैं। और ये जो हमारी स्पर्मेटोगोनिया सेल्स होती हैं ये इनमें जब माइटोसिस की प्रोसेस होती है तो फिर यहाँ पे ये जो यहाँ इसका जो हमारा सेमी नेफ्रस ट्यूब्यूल है उसकी जो बेसमेंट मेम्ब्रेन है वहाँ से हमें कुछ स्पर्मेटोगोनिया सेल्स हमें उससे उसका कांटेक्ट लूज होते हुए देखने को प्राप्त होता है। और जब उससे उनका कांटेक्ट लूज होता है उसके अंदर माइटोसिस की प्रोसेस होती है तो उसके फिर हमारे सेल के अंदर जो डेवलपमेंटल चेंजेस है वो वहाँ पे होते हैं, डिफ्रेंसिएशन उनका सेल डिवीज़न हमें होते हुए देखने को मिलता है। और जब ये जो सेल्स हैं उनका डिवीज़न होता है तो जो सबसे पहले सेल बनती है उसको हम लोग प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट के नाम से इंडिकेट करते हैं। तो आइए इसको हम लोग ये जो डायग्राम है उसमें बात कर लेते हैं। तो अगर हम लोग इस प्लेस पे देखें तो ये हमारा जो सेमीनेफ्रस ट्यूब्यूल है उसका एक ट्रांसवर्स सेक्शन का डायग्राम है और ये इस प्लेस पे ये जो हमारी मेम्ब्रेन है इसको हम लोग बेसमेंट मेम्ब्रेन के नाम से हम लोग इंडिकेट करते हैं। और ये जो बेसमेंट मेम्ब्रेन है इसमें ही हमें स्पर्मेटोगोनिया सेल्स देखने को प्राप्त होती हैं। जो हमारा यहाँ पे है शब्द स्पर्मेटोगोनिया, ये हमारा जो प्लूरल शब्द है वो है, इसका हमारा जो होता है वो सिंगुलर जो हमारा वो शब्द है वो यहाँ पे कहलाता है स्पर्मेटोगोनियम के नाम से इंडिकेट करते हैं। और ये सेल हमारी डिप्लॉइड जो सेल्स हैं, स्टेम सेल्स हैं होती हैं, जिसमें हमें टू नंबर और two N number of chromosomes या forty six number of chromosomes देखने को प्राप्त होते हैं। अब इनमें जब माइटोसिस की प्रोसेस होती है तो क्या होता है, इनका जो इनसे हमें जो हमारा सेल का डिवीज़न है वो देखने को मिलता है। और जो माइटोसिस की प्रोसेस है वो एक ऐसी प्रोसेस है जिससे जो सेल का फॉर्मेशन होता है वो भी हमें डिप्लॉइड सेल ही यहाँ पे देखने को मिलती हैं। क्रोमोसोम का नंबर हमें इनसे जो सेल बनती हैं उनमें सेम ही देखने को प्राप्त होता है। तो इससे जो हमारी यहाँ पे सेल फॉर्म होती है उसको हम लोग, ये जो हमारी वो सेल फॉर्म हुई इनको हम लोग प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट के नाम से इंडिकेट करते हैं। ये भी डिप्लॉइड सेल ही होती हैं, इसमें भी हमें two N number of chromosomes देखने को प्राप्त होते हैं। अब अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं तो इस पर जो हमारी ये एक तरह से प्रोसेस है उसमें जो हमारी प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट सेल फॉर्म होती हैं ये भी हमारी जो डिप्लॉइड सेल हैं होती हैं, जिसमें हमें 46 नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स यहाँ पे सिंपली देखने को मिलते हैं। और जब हमारी ये जो होती हैं प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट उनका फॉर्मेशन होता है तो उसके जस्ट बाद में इनके अंदर हमें डीएनए रेप्लिकेशन होते हुए देखने को मिलता है। और जो हमारा इस प्लेस पे जो डीएनए रेप्लिकेशन है जब वो कंप्लीट हो जाता है तब उसके बाद में हमारी जो अगली सेल डिवीज़न की प्रोसेस है जो कि मियोसिस की प्रोसेस कहलाती है वो हमें स्टार्ट होते हुए यहाँ पे देखने को मिलती है। तो जो डीएनए रेप्लिकेशन है वो क्या होता है आप लोगों को आइडिया होगा कि जो डीएनए है वो जब अपनी एक रेप्लिका को फॉर्म करता है, अपने वो जैसे ही डीएनए को बनाता है तो वो हमारी प्रोसेस यहाँ पे डीएनए रेप्लिकेशन की प्रोसेस कहलाती है। और ये जब कंप्लीट हो जाता है डीएनए रेप्लिकेशन तब उसके बाद में हमें मियोसिस की प्रोसेस स्टार्ट होते हुए देखने को मिलती है। अब हम लोग यहाँ पे जो मियोसिस की प्रोसेस है अगर उसको देखें तो आप लोगों को इसके बारे में भी आइडिया होगा कि मियोसिस हमें दो फेज़ में होते हुए देखने को मिलता है। एक हमारा मियोसिस वन कहलाता है और दूसरी हमारी प्रोसेस मियोसिस टू कहलाती है। अब अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं तो इस ये जो हमारी मियोसिस वन की फेज़ है उसमें एक हमारी स्टेज है जो कि हमारा कहलाता है वो मेटाफेज प्लेट कहलाता है। वहाँ पे हमें ये जो हमारे जो हमारे क्रोमोसोम्स हैं 46 नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स हैं, ये हमें होमोलॉगस पेयर में वहाँ पे लाइन अप होते हुए देखने को प्राप्त होते हैं। और जब ये वहाँ पे हमें जो हमारा मेटाफेज प्लेट है वहाँ पे लाइन अप होते हैं तो इस प्लेस पे क्या होता है कि जो हमारी वहाँ पे वो डिवाइडिंग सेल्स होती हैं उनके जो, जो हमारा अपोजिट पोल है वहाँ पे हमें जो हमारे जो स्पिंडल्स हैं या मियोटिक स्पिंडल्स हैं वो फॉर्म होते हैं, और ये फिर अपोजिट जो वहाँ पे जो हमारे पोल फॉर्म होते हैं उसकी ओर हमें क्रोमोसोम को पुल करते हुए देखने को प्राप्त होते हैं। तो अगर हम लोग आसान तरीके से बात करते हैं तो जब हमारा जो हमारी सेल है उनका जब एक तो डिवीज़न होता है तो क्या होता है कि एक स्टेज आती है वो जिसमें हमारे जितने भी क्रोमोसोम्स हैं वो हमें यहाँ पे जो हमारा मेटाफेज प्लेट है वहाँ पे लाइन अप होते हुए वो देखने को मिलते हैं। फिर हमारे यहाँ पे जो होते हैं मियोसिस के स्पिंडल्स हैं वो यहाँ पे फॉर्म होते हैं, और ये जो हमारे मियोसिस के स्पिंडल्स हैं वो क्या करते हैं कि ये अपोजिट पोल पे इन क्रोमोसोम्स को हमें पुल करते हुए खींचते हुए सिंपली देखने को प्राप्त होते हैं। और जब ये उनको अपनी ओर वहाँ पे खींचते हैं और सेल डिवीज़न होता है तो जो हमारा मियोसिस वन की प्रोसेस है उससे हमें दो सेल बनते हुए देखने को मिलती हैं, और ये जो दो सेल हैं इनको हम लोग जो सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट है उसके नाम से इंडिकेट करते हैं। और ये जो सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट हैं ये बेसिकली हमारी हैप्लॉइड जो, जो हमारे नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स हैं इनके अंदर हमें देखने को मिलते हैं। मतलब कि जब ये हमारा वो डिप्लॉइड था तो 46 नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स थे, हैप्लॉइड हुआ मतलब हाफ हो गया, तो हाफ होने पे हमें इसमें 23 नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स हर सेल के अंदर सिंपली देखने को प्राप्त होते हैं। तो आइए इसको भी हम लोग डायग्राम में देख लेते हैं, कॉन्सेप्ट आप लोगों को कुछ क्लियर होगा। तो अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं तो हमारी ये जो होती हैं स्पर्मेटोगोनिया सेल्स होती हैं वो जब यहाँ पे उनमें जो माइटोसिस की प्रोसेस होती है तो उससे जो सेल फॉर्म होती है वो हमारा जो स्पर्मेटोगोनियम है वो कहलाता है। फिर जब इसमें माइटोसिस होती है तो फिर इससे हमें यहाँ पे जो हमारी वो सेल फॉर्म होती है उसमें हमें नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स इनमें सेम ही देखने को मिलते हैं। ये सब हमारी डिप्लॉइड सेल्स होती हैं, two N number of chromosomes इनके अंदर होते हैं। उसके बाद में जब माइटोसिस की प्रोसेस हो जाती है, जो डिफ्रेंसिएशन है वो होता है, तो उससे प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट का फॉर्मेशन होता है। और प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट का जब फॉर्मेशन होता है तो उसके अंदर डीएनए रेप्लिकेशन की प्रोसेस होती है, और जब डीएनए रेप्लिकेशन की प्रोसेस कंप्लीट हो जाती है तो फिर हमारा मियोसिस वन की प्रोसेस यहाँ पे स्टार्ट होती है। जब मियोसिस वन की प्रोसेस स्टार्ट होती है तो जो हमारा मेटाफेज प्लेट है वहाँ पे जो क्रोमोसोम्स हैं वो हमें जो उस, उसके हमारे होमोलॉगस पेयर हैं उसमें लाइन अप होते हुए देखने को मिलते हैं। जो हमारे मियोसिस स्पिंडल्स हैं उनका फॉर्मेशन होता है और वो स्पिंडल्स उसको अपने ओर दोनों पेयर पोल्स हैं वहाँ पे उसको खींचते हैं, तो हाफ नंबर ऑफ क्रोमोसोम एक साइड हो जाते हैं, हाफ नंबर ऑफ क्रोमोसोम एक साइड हो जाते हैं। तो उससे जो हमारी सेल फॉर्म होती है वो सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट कहलाती है। और ये बेसिकली हैप्लॉइड जो नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स इसमें अंदर होते हैं, मतलब कि यहाँ पे टू एन था तो इसका हाफ हो गया तो एन इसमें आ गए, एन नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स इसमें आ गए, 46 थे तो 23 इसमें हो गए, 23 इस प्लेस पे हो गए। और ये जो हमारी यहाँ पे फॉर्म होती हैं सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट, इनमें हमें डीएनए रेप्लिकेशन होते हुए देखने को प्राप्त नहीं होता है, इनके अंदर डीएनए रेप्लिकेशन बेसिकली नहीं होता है। उसके बाद जब मियोसिस वन की प्रोसेस कंप्लीट हो जाती है और हमारे सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट का फॉर्मेशन हो जाता है, तो फिर जो अगली फेज स्टार्ट होती है उसको हम लोग मियोसिस टू के नाम से इंडिकेट करते हैं। और जब मियोसिस टू स्टार्ट होती है तो अगेन यहाँ पे जो सेल्स हैं उनके अंदर जो मेटाफेज प्लेट है वहाँ पे हमें जो, जो हमारे क्रोमोसोम्स हैं वो हमें सिंगल फाइल में वहाँ पे लाइन अप होते हुए देखने को मिलते हैं। और जब वो वहाँ पे एक तरह से सिंगल फाइल है उसमें लाइन अप होते हैं तो उसके बाद में फिर वहाँ पे जो स्पिंडल फॉर्म होते हैं वो उस प्लेस पे हर एक जो क्रोमोसोम है उसके हमारे जो यहाँ पे वो दो क्रोमेटाइड्स हैं उनको हमें सेपरेट करते हुए देखने को प्राप्त होते हैं। तो एक चीज़ आप लोगों को और यहाँ पे क्लियर कर देता हूँ, जो क्रोमोसोम्स होते हैं उनका स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके का होता है। ये हमारा, ये जो हमारा क्रोमोसोम का स्ट्रक्चर है, तो इस प्लेस पे क्या है कि हाफ ये जो हमारा स्पिंडल फॉर्म हुआ, ये स्पिंडल फॉर्म हुआ, इसका हाफ पोर्शन ये खींच लेता है, हाफ पोर्शन ये इस साइड वो खींच लेता है। तो ये इसका हमारा एक तरह का जो सिंगल जो हमारा फाइल है वो है, और इसमें से हाफ या कह सकते हैं कि जो हमारे दो यहाँ क्रोमेटाइड हैं उनको एक सेल खींच लेता है, और ये जो हमारे दो क्रोमेटाइड हैं उनको एक सेल यहाँ पे सिंपली खींच लेता है। और इस तरीके से हमें ये जो हमारा मियोसिस टू की प्रोसेस है उसमें हमें चार हैप्लॉइड सेल का फॉर्मेशन होते हुए देखने को प्राप्त होता है। और ये जो हमारी चार हैप्लॉइड सेल्स हैं इसको हम लोग स्पर्मेट जो हमारा स्पर्मेटाइड्स है उसके नाम से इंडिकेट करते हैं। तो आइए इसको भी हम लोग डायग्राम में देख लेते हैं। तो अगर हम लोग यहाँ पे सिंपली बात करते हैं तो जब मियोसिस टू स्टार्ट होता है तो अगेन हमारे सेल का डिवीज़न होता है, और इससे हमें अगेन जो हमारे हैं हैप्लॉइड नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स वाले सेल्स हैं उनका हमें फॉर्मेशन होते हुए देखने को मिलता है। हमें यहाँ पे ये जो हमारी हैं दो सेल उनसे चार यहाँ पे जो हमारे होते हैं स्पर्मेटाइड्स उनका फॉर्मेशन होते हुए देखने को प्राप्त होता है। अब अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं तो हम लोग सिंपली कह सकते हैं कि एक हमारी जो सिंगल प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट सेल है उससे बेसिकली हमें मियोसिस वन और मियोसिस टू की प्रोसेस होने के बाद में यहाँ पे अप्रॉक्सीमेटली कह सकते हैं कि चार स्पर्मेटाइड्स का फॉर्मेशन हमें होते हुए देखने को मिलता है। और ये हमारी जो एक तरह से सेल डिवीज़न की प्रोसेस है ये एक काफ़ी जो यूनिक प्रोसेस है वो यहाँ पे होती है, क्योंकि अगर हम लोग इस प्रोसेस में देखें तो यहाँ पे हमारे जो स्पर्मेटोजेनिक सेल्स हैं उनका जो प्रोलिफ्रेशन है वो तो होता है, सेल हमारी डेवलप होती हैं, डिवीज़न तो होता है, लेकिन इसके अंदर जो साइटोप्लाज्मिक सेपरेशन की प्रोसेस है जो कि साइटोकाइनेसिस कहलाती है, वो हमें यहाँ पे कंप्लीट होते हुए देखने को प्राप्त नहीं होती है, उसका कंप्लीशन यहाँ पे सिंपली फेल हो जाता है। और अगर हम लोग इस प्लेस पे बात करते हैं तो फिर हमारी ये जो चारों सेल बनती हैं ये फिर यहाँ पे एक जो साइटोप्लाज्मिक ब्रिज है उसके कांटेक्ट में हमें जो इंटायर डेवलपमेंट की प्रोसेस है उसमें देखने को मिलती हैं। तो अब अगर हम लोग डायग्राम में देखते हैं तो यहाँ पे ये इससे जो दो सेल का फॉर्मेशन हुआ वो तो सेल फॉर्म हो गई, लेकिन इनका जो साइटोप्लाज्मिक डिवीजन है वो कंप्लीट नहीं होता है। तो इनका हमें यहाँ पे एक साइटोप्लाज्मिक ब्रिज देखने को मिलता है। यहाँ पे भी जो साइटोप्लाज्मिक ब्रिज है, यहाँ पे भी जो हमारा है जो साइटोप्लाज्मिक ब्रिज है वो एक दूसरे से कनेक्टेड रहती हैं, जिससे कि इनमें हमें इनका जो साइटोप्लाज्म है वो हमें एक दूसरे से कनेक्टेड देखने को प्राप्त होता है। इसीलिए ये हमारी जो और सेल डिवीज़न की प्रोसेस हैं उनसे हमें एक यूनिक प्रोसेस यहाँ पे हमारे Spermatogenesis में होते हुए देखने को प्राप्त होती है। और इस प्लेस पे अगर हम लोग बात करते हैं तो जो हमारा Spermatogenesis की प्रोसेस है उसका जो फाइनल स्टेज है जहाँ पे हमारे स्पर्म सेल एक्चुअली में हमें बनते हुए देखने को मिलते हैं, उसको हम लोग जो हमारा स्पर्मियोजेनेसिस है उसके नाम से यहाँ पे इंडिकेट करते हैं। और इससे हमारी जो होती हैं जो हमारे हैप्लॉइड स्पर्मेटाइड्स थे वो फिर डेवलप होते हैं और उनसे फिर हमें स्पर्म का प्रोडक्शन होते हुए देखने को मिलता है। तो अगर हम लोग यहाँ पे जो हमारा स्पर्मियोजेनेसिस की प्रोसेस है उसके बारे में बात करते हैं तो इसमें हमारा जो सेल डिवीज़न है उसकी प्रोसेस बेसिकली नहीं होती है। इस प्लेस पे हर एक जो हमारा स्पर्मेटाइड है, जो चार स्पर्मेटाइड हमें एक जो हमारा वो प्राइमरी जो स्पर्मेटोसाइट सेल है उससे बनते हुए देखने को मिलता है, उससे हमें वहाँ पे एक एक सिंगल स्पर्म सेल का फॉर्मेशन होते हुए देखने को प्राप्त होता है। और ये जो प्रोसेस है इसको हम लोग स्पर्मियोजेनेसिस के नाम से इंडिकेट करते हैं। और इस प्रोसेस में अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं तो हर एक जो हमारा स्फेरिकल स्पर्मेटाइड था उसका फिर ट्रांसफॉर्मेशन होता है, और जब वो ट्रांसफॉर्मेशन होता है तो वो हमें वहाँ पे इलोंगेटेड लंबा होते हुए देखने को मिलता है और स्पर्म जो है हमें वहाँ पे सिलेंड्रिकल भी होते हुए देखने को प्राप्त होता है। तो अब अगर हम लोग यहाँ पे डायग्राम में बात करते हैं तो यहाँ पे हमारा जो ये जो ये हमारी एक तरह से जो प्रोसेस है इसको हम लोग जो हमारा यहाँ पे स्पर्मियोजेनेसिस है उसके नाम से इंडिकेट करते हैं। इसमें हमारी जो ये जो हमारी वो सेल्स हैं जो कि स्पर्मेटाइड कहलाती हैं, जो कि स्फेरिकल गोलाकार होती हैं, फिर ये हमें यहाँ पे जो ये हमारा इसका होता है इलोंगेशन वो इसमें होते हुए देखने को मिलता है और ये हमें एक जो सिलेंड्रिकल स्पर्म है उसमें कन्वर्ट होते हुए देखने को मिलती हैं। तो हम सिंपली कह सकते हैं जो स्पर्मेटाइड्स हैं उससे जब हमारे एक स्पर्म का फॉर्मेशन होता है, एक जो स्पर्मेटाइड है उससे एक हमारे स्पर्म सेल का फॉर्मेशन होता है, उसको हम लोग स्पर्मियोजेनेसिस के नाम से इंडिकेट करते हैं। अब अगर हम लोग इस प्लेस पे बात करते हैं तो यहाँ पे जो हमारे स्पर्म होते हैं उनके जो हमारे यहाँ पे जो एक्रोसोम का पोर्शन होता है वो बेसिकली हमारे जो न्यूक्लियस का टॉप का पोर्शन है उसको हमें फॉर्म करते हुए देखने को मिलता है। इसका जो हमारा यहाँ पे फ्लैजिला है, एक टेल टाइप का स्ट्रक्चर है, वो हमें स्पर्म में बनते हुए देखने को मिलता है। और इसके अंदर जो माइटोकॉन्ड्रिया है वो हमें यहाँ पे मल्टीप्लाई होते हुए देखने को प्राप्त होती हैं। और फिर जब ये प्रोसेस कंप्लीट हो जाती है, स्पर्म सेल जब कम्प्लीटली बन जाता है, तो फिर जो हमारे सर्टोली सेल्स होते हैं वहाँ से हमें स्पर्म रिलीज़ होते हुए देखने को मिलता है। और फिर वो वहाँ से रिलीज़ होता है और फिर जो हमारा होता है सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल, उसकी जो ल्यूमेन है अंदर का खाली का जो खाली स्थान है वहाँ पे वो रिलीज़ होती हैं। और उनके रिलीज़ की जो प्रोसेस है उसको हम लोग यहाँ पे जो हमारा होता है स्पर्मिएशन, उसकी प्रोसेस के नाम से इंडिकेट करते हैं। तो अगर हम लोग यहाँ पे सिंपली अगर बात करें तो एक चीज़ हम लोग और यहाँ पे क्लियर कर लेते हैं कि जो हमारी जो स्पर्म सेल है उनका जो फॉर्मेशन है वो बेसिकली कहाँ पे होता है, ये हमारा जो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल है, ट्यूब टाइप का स्ट्रक्चर है उसके अंदर होता है। ये हमारा ट्यूब टाइप का स्ट्रक्चर है और ये हमारा इसके अंदर का जो खाली स्थान है, ल्यूमेन है, वो यहाँ पे है। तो स्पर्म सेल के फॉर्मेशन की प्रोसेस जो कि स्पर्मियोजेनेसिस कहलाता है वो बेसिकली हमें यहाँ पे इसके अंदर का जो ये मेम्ब्रेन है, वॉल है, उसमें देखने को मिलता है। और जब स्पर्म का फॉर्मेशन हो जाता है तो वो उसको फिर ल्यूमेन में रिलीज़ कर देता है। और जब ये इसको यहाँ पे ल्यूमेन में रिलीज़ करता है तो ये यहाँ पे हमारी प्रोसेस जो है स्पर्मिएशन की प्रोसेस यहाँ पे कहलाती है। तो जब स्पर्म का फॉर्मेशन कंप्लीट हो जाता है तो फिर जो स्पर्म है वो हमारे सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल की जो ल्यूमेन है उसमें हमें इंटर होते हुए देखने को प्राप्त होते हैं। और जब ये सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल की ल्यूमेन में इंटर होते हैं तो फिर वहाँ पे सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल की जो सर्टोली सेल्स हैं वो जो फ्लूइड को सिक्रीट करती हैं वो क्या काम करती हैं कि जो टेस्टिस के अंदर और डक्ट्स होती हैं उसमें हमें उसको पुश करते हुए देखने को मिलती हैं। उसके बाद में फिर जो स्पर्म की सेल्स हैं वो हमारे Male Reproductive System का जो अलग अलग डक्ट सिस्टम है वहाँ पे उसका मूवमेंट हमें होते हुए देखने को प्राप्त होता है। तो I think so spermatogenesis आप लोगों को प्रॉपरली क्लियर हो गया होगा। अब हम लोग जो स्पर्म है उसकी एनाटॉमी के बारे में बात कर लेते हैं। तो अगर हम लोग स्पर्म की एनाटॉमी को देखें तो हर एक दिन अप्रॉक्सीमेटली 300 मिलियन जो हमारे होते हैं यहाँ पे मिलियन स्पर्म हमें Spermatogenesis की प्रोसेस को कंप्लीट करते हुए देखने को मिलते हैं। या हम लोग सिंपली कह सकते हैं कि हर एक दिन 300 मिलियन स्पर्म का फॉर्मेशन हमें मेल्स में होते हुए देखने को प्राप्त होता है। अगर इसके स्ट्रक्चर के बारे में बात करते हैं तो हर एक स्पर्म की जो लंबाई है वो 60 माइक्रोमीटर के आसपास होती है। और इसके अंदर जो हमारे कुछ स्ट्रक्चर्स होते हैं वो बेसिकली इसको हेल्प करते हैं, जो फीमेल के सेकेंडरी ओओसाइट हैं वहाँ तक उसको रीच करने में वो हेल्प करते हैं और उसमें पेनिट्रेट करने में वो हमें हेल्प करते हुए देखने को मिलते हैं। तो आइए स्पर्म का जो स्ट्रक्चर है उसको देख लेते हैं। तो बेसिकली स्पर्म के स्ट्रक्चर को हम लोग यहाँ पे दो जो मेजर पार्ट है उसमें डिवाइड करते हैं। पहला पार्ट इसका हेड का पोर्शन होता है, दूसरा पार्ट इसका टेल का पोर्शन होता है। तो अगर हम लोग सिंपली डायग्राम में देखें तो ये एक हमारे स्पर्म जो सेल है उसका स्ट्रक्चर है। ये इसका जो ऊपर का पोर्शन है ये हेड का पोर्शन होता है और ये नीचे का जो टोटल पोर्शन है इसको हम लोग टेल के नाम से इंडिकेट करते हैं। अब अगर हम लोग इस प्लेस पे बात करते हैं तो इसका जो हमारा हेड का पोर्शन होता है वो बेसिकली यहाँ पे जो फ्लैटेंड और पॉइंटेड जो पोर्शन है वो यहाँ पे है और ये जो इसका लंबाई है वो अप्रॉक्सीमेटली चार से पाँच माइक्रोमीटर के आसपास यहाँ पे होती है। और इसके अंदर हमें न्यूक्लियस देखने को मिलता है जिसके अंदर 23 हाईली कंडेंस्ड क्रोमोसोम्स हमें देखने को प्राप्त होते हैं। तो इसके पहले जब हम लोग बात कर रहे थे तो जो हमारी वहाँ पे जो होती हैं स्पर्मेटोसाइट उनका जब फॉर्मेशन होता है तो वो उनके अंदर हमें हैप्लॉइड नंबर ऑफ क्रोमोसोम देखने को प्राप्त हो रहे थे। तो जो स्पर्म है उसके अंदर जो न्यूक्लियस है उसमें हमें 23 हाईली कंडेंस्ड क्रोमोसोम्स देखने को मिलते हैं। और अगर हम लोग इस प्लेस पे बात करते हैं तो ये इसका जो न्यूक्लियस का पोर्शन होता है उसका जो टू थर्ड पोर्शन है वो हमें वहाँ पे उसके बाहर की ओर से कवर देखने को मिलता है और इसको जो स्ट्रक्चर कवर करता है उसको हम लोग एक्रोसोम के नाम से इंडिकेट करते हैं। तो अगर हम लोग सिंपली स्ट्रक्चर में देखें तो ये जो हमारा इसका न्यूक्लियस का पोर्शन है वो यहाँ पे है और इसके टू थर्ड पोर्शन को ये जो स्ट्रक्चर कवर करता है उसको हम लोग एक्रोसोम के नाम से यहाँ पे इंडिकेट करते हैं। और ये जो एक्रो ये जो हमारा एक्रोसोम होता है ये बेसिकली एक कैप्सूल लाइक का जो हमारा होता है वेसिकल उसकी तरह होता है जिसके अंदर फ्लूइड फिल्ड रहता है और इसके अंदर हमें वो एंजाइम्स इस फ्लूइड में देखने को मिलते हैं जो कि स्पर्म को यहाँ पे जो सेकेंडरी ओओसाइट है उसमें पेनेट्रेट करने में हेल्प करते हैं। और ये जो एंजाइम है जब ये जो हमारा स्पर्म है उसका हेड जब सेकेंडरी ओओसाइट में पेनेट्रेट कर जाता है तो फिर हमें वहाँ पे फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस स्टार्ट होते हुए देखने को प्राप्त होती है। अब अगर हम लोग इसका जो टेल का पोर्शन है उसके बारे में बात करते हैं तो बेसिकली इसके टेल के पोर्शन को हम लोग चार मेन रीजन में डिवाइड करते हैं। इसका जो हमारा सबसे पहला रीजन है वो इसका नेक का पोर्शन होता है और ये जो हमारा नेक का जो यहाँ पे पोर्शन है इसके अंदर जो सेंट्रियोल है उसके वो जस्ट जो पीछे का स्ट्रक्चर है वो बेसिकली हमारा यहाँ पे नेक का पोर्शन कहलाता है। तो इसमें अगर हम लोग डायग्राम में देखें तो यहाँ पे ये जो इसका बीच का पोर्शन है और ये बेसिकली यहाँ पे हमारा इसका नेक का पोर्शन है जो कि हेड और टेल को हमें जोड़ते हुए देखने को प्राप्त होता है। उसके बाद में इसका जो हमारा अगला पोर्शन है, सब डिवीज़न है, उसको हम लोग जो हमारा मिडिल पीस है उसके नाम से इंडिकेट करते हैं। और ये जो हमारे होते हैं मिडिल जो पीस है उसके अंदर जो माइटोकॉन्ड्रिया है वो हमें यहाँ पे स्पाइरल फॉर्म में अरेंज देखने को प्राप्त होते हैं। और ये जो हमारे यहाँ पे होते हैं माइटोकॉन्ड्रिया, वो बेसिकली जो स्पर्म सेल है उसके लिए जो एटीपी की रिक्वायरमेंट है उसको हमें देते हुए देखने को प्राप्त होते हैं। और ये जो इसके अंदर एटीपी आते हैं या एटीपी जो इन माइटोकॉन्ड्रिया के द्वारा बनते हैं, वो बेसिकली जो हमारा स्पर्म है उसको जो उसका जो हमारा लोकोमोशन है उसमें जो मूवमेंट है, और जब वो जो, जो ओसाइट है उसके साथ में जब कंबाइंड हो जाता है तो जो फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस वहाँ पे होती है और हमारा जो स्पर्म का जो मेटाबॉलिज्म की प्रोसेस है उन सब के लिए जो एटीपी एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है वो हमें इन माइटोकॉन्ड्रिया से आते हुए देखने को प्राप्त होती है। तो अगर हम लोग अगेन स्ट्रक्चर में आते हैं तो ये इसका ये जो पोर्शन है ये बेसिकली इसका जो मिडिल पोर्शन है वो कहलाता है, जिसमें माइटोकॉन्ड्रिया हमें स्पाइरल फॉर्म में अरेंज देखने को मिलते हैं। और ये बेसिकली जो इस सेल के लिए एटीपी की रिक्वायरमेंट है वो देते हुए देखने को मिलते हैं। उसके बाद में यहाँ पे इसका जो हमारा है तीसरा पार्ट वो बेसिकली इसका प्रिंसिपल पीस यहाँ पे कहलाता है और ये हमारा इसका जो लॉन्गेस्ट टेल का पोर्शन है वो यहाँ पे होता है। तो अगर हम लोग सिंपली अगेन डायग्राम में देखें तो ये जो इसका हमारा लंबा सा जो पोर्शन है वो बेसिकली इसका जो, जो हमारा प्रिंसिपल पीस है वो कहलाता है। और ये हमारे स्पर्म का जो सबसे लंबा पोर्शन है वो यहाँ पे इस प्लेस पे होता है। उसके बाद में जो हमारा अगला इसका और अंतिम सब डिवीज़न है वो बेसिकली इसका एंड पीस कहलाता है और ये हमारे स्पर्म का जो अंतिम भाग है इसका टर्मिनल है वो यहाँ पे होता है। तो इस तरीके से हमारा जो स्पर्म है उसको हम लोग जो दो रीजन है उसमें डिवाइड करते हैं। पहला इसका हेड का पोर्शन हो गया, दूसरा इसका हमारा वो टेल का पोर्शन हो गया। जो हमारी फर्टिलाइजेशन की एक्टिविटी है वो सब हमारे हेड के पोर्शन से हमें होते हुए देखने को मिलती हैं और बेसिकली इसका जो मूवमेंट है वो हमें टेल के पोर्शन के द्वारा फैसिलिटेट होते हुए देखने को प्राप्त होता है। तो I think so जो हमारा Spermatogenesis है उसकी प्रोसेस आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गई होगी। स्पर्म की एनाटॉमी भी आप लोगों को अच्छे से क्लियर हो गई होगी। अगर अभी भी कहीं कोई कंफ्यूजन है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। इस टॉपिक का पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे ही वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और हमारे ऐप को भी इंस्टॉल करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.